गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी। तो हम लोगों ने सेल्फ प्रैक्टिस फोर बी अच्छे से कंप्लीट कर लिया है और मैंने कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी दिए थे आप लोगों को सॉल्व करने के लिए। I hope आपने उसे भी सॉल्व कर लिया होगा, ठीक है। तो जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है वो है सेल्फ प्रैक्टिस फोर सी। लेकिन सेल्फ प्रैक्टिस फोर सी को स्टार्ट करने से पहले इस एक्सरसाइज का जो बेसिक कंसेप्ट है, जो कि है scientific notation and standard form, तो ये दो जो अलग-अलग टॉपिक्स है, तो पहले ये दो टॉपिक्स को हम लोग समझ लेते हैं। अगर ये दो टॉपिक्स हम लोग समझ जाते हैं तो सेल्फ प्रैक्टिस फोर सी हमारे लिए बहुत ईजी होगा सॉल्व करना। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ साइंटिफिक नोटेशन और स्टैंडर्ड फॉर्म, ठीक है। तो देखो स्टैंडर्ड फॉर्म और साइंटिफिक नोटेशन, देखो क्या होता है। स्टैंडर्ड फॉर्म का मतलब होता है कि कोई भी नंबर स्टैंडर्ड फॉर्म में कब होगा, जब उस नंबर में कोई भी डेसिमल नहीं होगा। मतलब कोई भी नंबर जिसमें कि डेसिमल प्रेजेंट नहीं है वो स्टैंडर्ड फॉर्म में। जैसे आप देखो ये आपके लिए एक स्टैंडर्ड फॉर्म का एक एग्जाम्पल है, seven four two zero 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 zero, तो ये एक स्टैंडर्ड नंबर है, ठीक है, स्टैंडर्ड फॉर्म में। और स्टैंडर्ड फॉर्म में कोई भी नंबर होता है तो only one factor, only one factor मतलब कि सिर्फ वो एक ही नंबर होगा। जैसे कि कभी-कभी हो सकता है कि दो नंबर मल्टीपल के फॉर्म में हो सकते हैं, जैसे कि टू इंटू थ्री भी लिख सकते हैं। तो स्टैंडर्ड फॉर्म का मतलब होगा कि कोई भी नंबर जिसमें कि डेसिमल प्रेजेंट नहीं हो और वो सिंगल नंबर हो। लेकिन साइंटिफिक नोटेशन में कोई भी जो नंबर साइंटिफिक नोटेशन में होता है उसमें आप देखोगे कि उस नंबर में आपको डेसिमल में होंगे and with the product of two factors. तो यहाँ पे देखो कि यहाँ पे सिर्फ एक फैक्टर है, मतलब एक ही नंबर है, लेकिन यहाँ पे देखो दो अलग अलग नंबर है, six point three into ten to the power five, तो दो अलग अलग नंबर्स हैं। तो स्टैंडर्ड फॉर्म में डेसिमल नहीं होता है और वो एक सिंगल नंबर होता है, ठीक है। लेकिन साइंटिफिक नोटेशंस में आप देखोगे उसमें डेसिमल भी प्रेजेंट होगा और उसमें दो नंबर प्रोडक्ट के फॉर्म में होंगे, ठीक है। तो कुछ और एग्जांपल मैं पहले आपको बता देता हूँ कि साइंटिफिक नोटेशन और स्टैंडर्ड फॉर्म के, ठीक है। देखो तो साइंटिफिक नोटेशन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको क्या याद रखना वो बताऊंगा, ठीक है। तो साइंटिफिक नोटेशन के लिए क्या होता है कि जब डेसिमल है तो डेसिमल के पहले सिर्फ और सिर्फ एक नंबर होना चाहिए, मतलब before decimal only one number, और वो जो नंबर होना चाहिए वो नंबर आपको ज़ीरो नहीं होना चाहिए। ज़ीरो छोड़ के आप कुछ भी नंबर रखो, one two three four five six seven eight nine तक, है ना, लेकिन वो नंबर ज़ीरो नहीं होना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल देखो, अगर मैं यहाँ पे लिखूंगा, अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ four point two into ten to the power, अगर मैं टू लिखूंगा तो ये मेरे लिए साइंटिफिक नोटेशन में है, बिल्कुल है, क्योंकि साइंटिफिक नोटेशन के लिए रूल क्या होता है कि डेसिमल के बाद सिर्फ एक डिजिट होना चाहिए और वो जो डिजिट है वो ज़ीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर मैं लिखूंगा twenty seven point three into ten to the power four लिखता हूँ, तो क्या ये मेरे लिए साइंटिफिक नोटेशन है? नहीं, बिल्कुल नहीं है। क्यों? क्योंकि डेसिमल के बाद यहाँ देखो दो दो डिजिट्स है, लेकिन रूल क्या होता है कि डेसिमल के बाद सिर्फ कितने डिजिट होने चाहिए? वन। लेकिन यहाँ डेसिमल के बाद दो डिजिट्स है, इसका मतलब ये साइंटिफिक नोटेशन में नहीं है।
अगर ये डेसिमल यहाँ पे होता तो ये बिल्कुल साइंटिफिक नोटेशन में होता। जैसे अगर ये नंबर अगर ऐसा होता 2.73, 2.73 into ten to the power अगर फाइव होता तो ये नंबर जो है, ये नंबर आप बोल सकते हो कि ये साइंटिफिक नोटेशन में है। क्यों? क्योंकि डेसिमल के बाद सिर्फ एक डिजिट है और वो डिजिट आपको बिल्कुल नॉन जीरो है, तो इसका मतलब ये साइंटिफिक नोटेशन है, ठीक है। अगर ऐसा होता, अगर मैं लिखता zero point zero one two into ten to the power two, अगर मैं ऐसा लिखता तो क्या ये साइंटिफिक नोटेशन है? नहीं है, क्योंकि डेसिमल के बाद सिर्फ एक डिजिट है लेकिन वो डिजिट ज़ीरो है। तो इसका मतलब मैंने आपको बताया था कि साइंटिफिक नोटेशन के लिए डेसिमल के पहले सिर्फ एक डिजिट होना चाहिए और वो डिजिट आपका नॉन जीरो होना चाहिए, लेकिन ये ज़ीरो है, इसका मतलब ये आपका साइंटिफिक नोटेशन में नहीं है। तो साइंटिफिक नोटेशन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको क्या क्या याद रखना होगा कि डेसिमल, डेसिमल के बाद सिर्फ एक डिजिट और वो डिजिट, डिजिट जो है आपको बिल्कुल नॉन जीरो होना चाहिए, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगा कि हम लोग कोई भी नंबर जो स्टैंडर्ड फॉर्म है उसको हम लोग साइंटिफिक नोटेशन में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं और कोई भी नंबर जो साइंटिफिक नोटेशन में है उसको हम लोग स्टैंडर्ड फॉर्म में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं आपको बताने वाला हूँ हम कि स्टैंडर्ड, कोई भी स्टैंडर्ड फॉर्म में जो नंबर है, कोई भी स्टैंडर्ड फॉर्म में नंबर है उसको हम लोग, हम लोग साइंटिफिक, साइंटिफिक नोटेशन में कैसे हम लोग कन्वर्ट करेंगे, ठीक है, मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। जैसे यही नंबर देखो, नंबर था आपका seven four two zero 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 zero. तो इस नंबर को अगर मुझे स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करना है, साइंटिफिक स्टैंडर्ड फॉर्म में ये नंबर है, इसको कन्वर्ट करना है साइंटिफिक फॉर्म में, तो मैंने आपको बताया था कि डेसिमल के बाद सिर्फ एक नंबर होना चाहिए और वो नॉन जीरो। इसका मतलब सेवन के बाद अगर मैं डेसिमल लगा देता हूँ तो आप देखो तो उसको क्या होगा, सेवन के बाद मैं अग, सेवन के बाद डेसिमल लगा देता हूँ और यहाँ पे मैं फोर टू लिखता हूँ, ठीक है। अब देखो कि जब सेवन के बाद मैंने डेसिमल लगाया तो उसके बाद कितने सारे डिजिट्स काउंट करो, one two three four five six है, तो मैं क्या लिखूंगा, ten to the power six, है ना। मैं बताता हूँ मैंने क्या किया कि ये जो नंबर स्टैंडर्ड फॉर्म में है इसको अगर साइंटिफिक नोटेशन में कन्वर्ट करना है तो रूल क्या होता है कि डेसिमल को आपको वहाँ पे प्लेस करना है कि डेसिमल के बाद सिर्फ एक नंबर होना चाहिए, एक ही नंबर। तो आप देखो डेसिमल के बाद सिर्फ एक ही नंबर है सेवन, तो जहाँ भी आप डेसिमल पुट करोगे आप उसके बाद आप काउंट करो कितने सारे डिजिट्स हैं। तो डेसिमल अगर यहाँ पुट कर रहे हो तो कितने सारे डिजिट हो रहे हैं, one two three four five six, तो इसलिए मैंने लिखा ten to the power six, ठीक है। कुछ और नंबर देख लेते हैं। अगर ये two five zero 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 ये नंबर है, अगर मुझे इसे अगर कन्वर्ट करना है साइंटिफिक नोटेशन में तो मैं कैसे कन्वर्ट करूंगा, तो डेसिमल कहाँ होना चाहिए, बिल्कुल यहाँ रूल के हिसाब से, क्योंकि डेसिमल के बाद सिर्फ एक डिजिट। अब डेसिमल यहाँ पुट कर सकते हो फाइव के बाद नहीं, क्यों, क्योंकि अगर यहाँ पुट करते हो तो डेसिमल के बाद दो डिजिट्स हो जाएंगे। तो रूल के हिसाब से मेरे को डेसिमल यहाँ पे पुट करना है, क्योंकि यहाँ पे जब मैं पुट करूँगा तो डेसिमल के बाद सिर्फ एक नंबर होंगे। तो मैं क्या लिखूंगा इसको, टू पॉइंट फाइव, ठीक है, टू पॉइंट फाइव। और आप देखो उसके बाद कितने सारे डिजिट्स काउंट कर लो, one two three four five six seven, तो मैं लिखूंगा यहाँ पे ten to the power seven, ten to the power seven, ठीक है। कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं। One three two five six one zero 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 zero, चलो ये नंबर है। तो अगर मुझे इसे साइंटिफिक नोटेशन में कन्वर्ट करना है तो रूल के हिसाब से डेसिमल बिल्कुल यहाँ होना चाहिए, यानी कि यहाँ लिखोगे one point three two five six one. ये डिजिट कहाँ तक लिखेंगे, जहाँ तक आपके नॉन जीरो डिजिट्स है। अगर एक बार जीरो जीरो स्टार्ट होना लिखना स्टार्ट हो गया तो आप उसको लिखो ना लिखो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि डेसिमल के बाद जीरो आप नहीं लिखोगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो कहाँ तक नंबर लिखना होगा डेसिमल के बाद, जो नंबर आपको नॉन जीरो डिजिट्स है। तो यहाँ तक नॉन जीरो डिजिट्स है तो मैंने यहाँ तक लिखा, ठीक है। तो अगर डेसिमल यहाँ पे पुट किया है तो डेसिमल के बाद काउंट कर लो नंबर कितने हैं, one two three four five six seven eight nine. तो मैं यहाँ लिखूंगा टेन टू the power बिल्कुल नाइन, ठीक है। कुछ एक दो एग्जाम्पल और देख लेते हैं। अगर five three zero zero one four zero zero ये नंबर है, मुझे इसको कन्वर्ट करना है, तो रूल के हिसाब से बिल्कुल डेसिमल यहाँ होंगे, तो लिखेंगे इसको फाइव पॉइंट थ्री, लेकिन देखो जीरो जीरो के बाद कुछ और डिजिट्स हैं तो मेरे को यहाँ तक इसको लिखना पड़ेगा फाइव पॉइंट थ्री, फिर यहाँ पे जीरो जीरो वन फोर तक मुझे लिखना पड़ेगा, क्योंकि जब आखिरी में जीरो जीरो स्टार्ट होते हैं तो मैं उसको नहीं लिखता हूँ, ठीक है। तो मैंने इसको लिखा five point three zero zero one four. तो जब डेसिमल यहाँ पे हमने पुट किया है तो डेसिमल के बाद टोटल डिजिट्स आप काउंट कर लो, तो one two three four five six seven, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे ten to the power seven, ten to the power seven, ठीक है। कुछ और नंबर देखते हैं। अगर two zero five zero two zero अगर ये नंबर है, तो अगर मुझे इसे कन्वर्ट करना है साइंटिफिक नोटेशन में तो मेरे को डेसिमल फिर से यहाँ पे प्लॉट करना पड़ेगा, तो मैं लिखूंगा यहाँ पे टू ज़ीरो, फिर मेरे को ये नंबर लिखना पड़ेगा ज़ीरो फाइव ज़ीरो टू तक लिखूंगा, क्योंकि टू के बाद तो फिर ज़ीरो होना स्टार्ट हो गया, तो मैं टू तक लिखूंगा। तो जब डेसिमल यहाँ पे काउंट रखे हम लोगों ने तो काउंट कर लो डिजिट्स, तो इसके बाद कितने सारे डिजिट है, one two three four five, तो हम लोग क्या लिखेंगे टेन टू the power five. तो ये कुछ एग्जाम्पल्स थे जिसमें मैंने स्टैंडर्ड फॉर्म से साइंटिफिक नो, साइंटिफिक नोटेशन में कन्वर्ट किया। तो I hope ये आप समझ गए होंगे कि स्टैंडर्ड फॉर्म से साइंटिफिक नोटेशन में कैसे कन्वर्ट करते हैं। और साइंटिफिक नोटेशन का सबसे इंपॉर्टेंट क्या बात क्या था, मैंने आपको बताया कि डेसिमल के बाद सिर्फ एक नंबर होता है और वो जो कि नॉन जीरो नंबर होता है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ साइंटिफिक नोटेशन से स्टैंडर्ड फॉर्म में हम लोग कैसे कन्वर्ट करते हैं। Scientific notation, scientific notation to standard form, standard form में कैसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। देखो जैसे एक नंबर है Two point five into ten to the power two है, सपोज करो इसको मेरे को स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो आप देखो two point five into ten to the power two है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ टू पॉइंट फाइव, ठीक है, इंटू टेन का पावर टू है, तो मतलब टेन का पावर टू मतलब टेन को कितने बार मल्टीप्लाई करना है, टू बार, तो सीधा आप उसको हंड्रेड लिख दो, ठीक है। अब जब इसको टू पॉइंट फाइव को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे तो टू फाइव और जितने जीरोज़ होते हैं आप पुट कर दो, ये हो गया। लेकिन आप देखो डेसिमल के बाद सिर्फ एक डिजिट है, तो मेरे को यहाँ पे डेसिमल यहाँ पे पुट करना होगा। तो इसका मतलब ये जो number two two point five into ten to the power two था, उसका स्टैंडर्ड फॉर्म कितना हो गया, two hundred fifty, two hundred fifty. आप इसको सिर्फ टू हंड्रेड फिफ्टी भी लिख सकते हो, टू हंड्रेड फिफ्टी भी लिख सकते हो, ठीक है। कुछ और एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे अगर एक नंबर है four point three one, four point three one into ten to the power अगर फोर है, ten to the power four है, तो उसको हम लोग क्या करेंगे, इसको लिखेंगे हम लोग four point three one into ten to the power four है, मतलब वन टू थ्री फोर ऐसे लिखेंगे हम लोग, ठीक है। अब उसका मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा मेरे को देखो, हम लिखेंगे इसको फोर थ्री वन और कितने जीरो है, वन टू थ्री फोर, तो वन टू थ्री फोर, ठीक है। डेसिमल के बाद देखो कितने डिजिट है, दो, तो हम लोग यहाँ पे डेसिमल यहाँ पुट करेंगे, तो आप इसको लिखोगे, इसका आंसर जो होगा फाइनल ये लिखोगे four three one zero zero. तो ये हो गया इसका स्टैंडर्ड फॉर्म में नंबर, ठीक है। कुछ एक दो एग्जाम्पल हम लोग और देख लेते हैं, ठीक है। देखो अगर यहाँ पे एक नंबर है मेरे पास है two point five zero five zero into ten to the power five है, ठीक है। मेरे को इसको सॉल्व करना है, तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले मैं इसको लिखता हूँ two point five zero five zero into ten का पावर फाइव है, तो यहाँ पे one two three four five times लिखेंगे। अब जब इसको मल्टीप्लाई करोगे तो two five zero five zero और उसके बाद one two three four five है, तो one two three four five zero है ना। अब देखो डेसिमल के बाद कितने नंबर्स हैं, वन टू थ्री फोर है, तो इसे काउंट करोगे वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पे पुट करोगे तो आप इसको लिखोगे two five zero five zero zero. तो ये हो गया आपको बिल्कुल स्टैंडर्ड फॉर्म में। तो ये साइंटिफिक नोटेशन में था, इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। कुछ और हम लोग देख लेते हैं। Four point four point three one three one zero one zero, ठीक है, और into ten to the power मान लो कि ये सिक्स है, ten to the power six है, तो इसको मेरे को कन्वर्ट करना है। तो मैं क्या लिखूंगा इसको, मैं इसको लिखूंगा four point three one zero one zero into ten to the power six है, मतलब कितने बार जीरो होगा, सिक्स बार, one two three four five six times, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई करना है, कितना आ जाएगा, four three one zero one zero. अब इसके कितने जीरोज है, six zero, one two three four five six. अब देखो डेसिमल के बाद यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे डेसिमल के बाद कितने सारे डिजिट्स हैं, one one two three four five है, तो फाइव डिजिट काउंट कर लो, one two three four five, तो डेसिमल यहाँ पे पुट होगा, तो आप इसको लिखोगे यहाँ पे Four three one zero one zero zero. तो ये आ गया आपको बिल्कुल स्टैंडर्ड फॉर्म में। तो साइंटिफिक नोटेशन था, उसको हम लोग स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर दिए। तो सिंपल तरीका ये है कि जितना भी पावर है टेन का, आप सीधा उसको लिखोगे, मल्टीप्लाई करोगे और डेसिमल पुट करोगे। तो डेसिमल कैसे पुट करते हैं मल्टीप्लाई करके, ये तो आप लोग क्लास फोर फाइव से पढ़ते आ रहे हो, तो यहाँ बिल्कुल आपको प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स थे एक, आ, तो I hope कि साइंटिफिक नोटेशन और स्टैंडर्ड फॉर्म आप समझ गए होगे। मैंने कुछ एग्जाम्पल दिया था, ठीक है। तो अगर आप चाहो तो आप स्टार्ट कर सकते हो बिल्कुल सेल्फ प्रैक्टिस फोर सी, अदरवाइज हम लोग टुमारो स्टार्ट करेंगे। लेकिन एक क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। जैसे देखो first question, are the following number written in scientific notation, yes और नो में आंसर देना है। तो देखो यहाँ पे क्या है, two four twenty four into ten to the power seven है। तो ट्वेंटी फोर कहीं भी, तो डेसिमल कहाँ पे होना चाहिए, टू के बाद, टू के बाद यहाँ पे डेसिमल होना चाहिए था, उसके बाद फोर होना चाहिए, बाकी जो पावर है तो डेसिमल तो है ही नहीं, इसका मतलब ये नो होगा। ये देखो तो ये सेवन है, सेवन के बाद मैं सेवन के बाद ज़ीरो लगा सकता हूँ, क्योंकि कोई भी नंबर है उसके बाद अगर मैं डेसिमल लगा देता हूँ, उसके बाद ज़ीरो ज़ीरो लगाऊंगा तो वो नंबर तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसका मतलब ये जो नंबर है ये बिल्कुल आपको साइंटिफिक नोटेशन में, क्यों, क्योंकि सेवन को मैं सेवन पॉइंट ज़ीरो भी लिख सकता हूँ, है ना। ये देखो तो ये भी बिल्कुल है, क्योंकि देखो डेसिमल के बाद एक डिजिट है, ठीक है। ये देखो तो ये बिल्कुल भी नहीं होगा कि डेसिमल के बाद एक डिजिट है लेकिन वो ज़ीरो है, तो इसका मतलब इन सारे में से ये बी और सी आपको साइंटिफिक नोटेशन में है, बाकी ए और डी आपको साइंटिफिक नोटेशन में नहीं है, ठीक है। और आप टू थ्री फोर आप ट्राई करना खुद से सॉल्व करने का, अदरवाइज नेक्स्ट डे मैं इसको सॉल्व करता हूँ। Thank you very much.